Hello friends, welcome back to PC study channel. Friends, आज हम लोग जो है bihar board 12th Hindi objective का चौथा क्लास करने जा रहे हैं, राइट। और हम लोगों ने जो है हिंदी का अभी तक तीसरा क्लास कंप्लीट कर लिया है, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और हम लोगों ने जो है फिजिक्स का और केमिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव क्लास कुछ कंप्लीट किया है, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। बाकी हम लोगों ने इंग्लिश और मैथ बायोलॉजी का भी क्लास आगे करने वाले हैं, तो आपको सारा क्लास जो है प्लेलिस्ट में जैसे जैसे क्लास होते जाएगा आपको सारा क्लास प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और आप लोगों को पता है कि जो है ऑब्जेक्टिव कितना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अभी bihar board ने जो है 50% ऑब्जेक्टिव कर रखा है। आप लोगों को पता है 50% ऑब्जेक्टिव है। मानो कि 70 मार्क्स का यदि फुल एग्ज़ाम होता है तो उसमें आपको 35 ऑब्जेक्टिव्स सॉल्व आउट करने होते हैं, राइट। और इम्पोर्टेंट इसलिए ज़्यादा है क्योंकि यदि आप सब्जेक्टिव कोई कारणवश नहीं भी बनाते हो और ऑब्जेक्टिव सिर्फ आप बनाते हो, तब पर भी आप यहाँ पे पास कर पाओगे, ठीक है। और सब्जेक्टिव्स में होता क्या है, यदि आप मानो 5 मार्क्स का कोई भी क्वेश्चन सॉल्व किया तो उसमें आपको 3 या 4 मार्क्स मिलते हैं, और यही आप सब ऑब्जेक्टिव कवर करते हो, ठीक है। मानो आपने 4 ऑब्जेक्टिव का सही आंसर दिया, ठीक है, तो 4 में से 4 मार्क्स मिलेंगे। तो यही एडवांटेज है, यहाँ से नंबर ऐड होने का बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ है। इसलिए जो है आपको सारे सब्जेक्ट्स का ऑब्जेक्टिव अच्छे से प्रैक्टिस एंड अच्छे से कवर करके जाना है। इसीलिए हम लोगों ने जो है ऑब्जेक्टिव का यहाँ पे क्लास स्टार्ट किया सारे सब्जेक्ट्स का, राइट। तो अभी तक जितना भी क्लास हो चुका है जिस सब्जेक्ट का, सारा आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। बाकी जो भी क्लास होगा सारा आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, राइट। तो आज के क्लास को जो है यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हिंदी का फोर्थ क्लास। बाकी यदि चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारा क्लास आने वाला है। आ, जो है सभी सब्जेक्ट्स का ऑब्जेक्टिव यहाँ पे आएगा, जो आपको प्लेलिस्ट में देखने के लिए मिलेगा, तो आप वहाँ से जा कर के ज़रूर देखिएगा। और अभी तक जो भी कवर किया है वो जा कर के ज़रूर देख लें, जिससे आपका 100% ऑब्जेक्टिव कवर हो, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। तो आज के क्लास का जो पहला क्वेश्चन है वो आप लोग यहाँ से यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ठीक है, इसमें व्याकरण और बुक दोनों से क्वेश्चंस कवर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है रक्षक शब्द जो है, रक्षक रक्षक शब्द में कौन सा प्रत्यय जो है यहाँ पे लगा हुआ है, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 1 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। रक्षक में जो लगा हुआ प्रत्यय वो लगा हुआ अक, राइट। तो देखिए प्रत्यय को सीधा पकड़ने का सबसे बड़ा यहाँ पे ये है कि लास्ट में आपको, जैसे आप रक्षक बोले ना तो आप लास्ट गौर कीजिएगा, वहाँ पे आप अक बोलते हैं, ठीक है। तो बस वही ध्यान रखना है कि लास्ट में आप बोल क्या रहे हो, तो बस वही आपका प्रत्यय होता है, ठीक है।
चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। बोल रहा है परलोक शब्द में उपसर्ग, परलोक शब्द में उपसर्ग कौन सा लगा ये आपको बताना है। इसमें भी वही होता है, ठीक है। तो इसका क्या होगा आप लोग बताइए, सेकेंड नंबर का क्या सही होने वाला है वो बताइए। जैसे आपने अभी मैंने पढ़ते में बताया कि लास्ट में आप जो बोलते हैं ना उसको ध्यान से सोच, आपको जो है एनालाइज करना है कि आप क्या बोल रहे हो। लास्ट में क्या बोल रहे हो, रक छक अक, तो ये अक हो गया आपका प्रत्यय। उसी तरह यहाँ पे जो है उपसर्ग में आप देखो, उपसर्ग में आपने क्या बोला, आ, जैसे यहाँ पे क्या है इसको ध्यान से देखिएगा, परलोक, तो स्टार्टिंग में आपने क्या बोला पर, तो पर ही आपका यहाँ पे क्या हो गया, उपसर्ग हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आपको उपसर्ग और प्रत्यय को जो है आ, पकड़ना है कि कौन सा, इसमें कौन सा उपसर्ग और कौन सा प्रत्यय लग रहा है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। बोल रहा है अज्ञान में जो है, अज्ञान शब्द में कौन सा उपसर्ग है ये आपको बताना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का क्या सही होगा बताइए। अभी मैंने जैसा आपको बताया कि इसका उपसर्ग में क्या करना, शुरू में पकड़ना है कि शुरू में आप क्या बोल रहे हो, ठीक है, और प्रत्यय में लास्ट में क्या बोल रहे हो ये पकड़ना है। तो यहाँ पे उपसर्ग में अज्ञान में आपने क्या बोला, स्टार्टिंग में आप ध्यान से देखना, अज्ञान में आप सबसे पहले अ का उच्चारण करते हो, ठीक है। तो इसलिए जो है इसका उपसर्ग क्या हो जाएगा, अ हो जाएगा, मतलब ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। बोल रहा है नकलची शब्द में प्रत्यय, नकलची शब्द में जो है प्रत्यय आपको बताना है कौन सा लगा हुआ है, ठीक है। तो इसमें देखिए जैसे मैंने आपको बताया था प्रत्यय का कि लास्ट में आप क्या बोल रहे हो उसको आपको ध्यान से देखना है। तो लास्ट में आपने क्या बोला, नकल ची, ची, ठीक है। तो ये ची जो है ये आपका प्रत्यय हो गया, ठीक है। तो प्रत्यय और उपसर्ग में आपको गलती नहीं करना है। बाकी क्वेश्चंस को रिपीट करते जाइएगा तो यहीं पे क्वेश्चंस याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चंस नंबर फाइव की ओर। तो क्या बोल रहा है, यशोदा शब्द को संधि विच्छेद करना है। तो यशोदा का संधि विच्छेद क्या होगा आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर फाइव का क्या सही होगा, क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव का सही होगा ऑप्शन नंबर ए, यस पे विसर्ग प्लस दा, ठीक है, यशोदा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है आप लोग देखिएगा, संसार शब्द का संधि विच्छेद कीजिए, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको अच्छे से आपको ध्यान से देखना है और रिपीट करना है क्वेश्चंस को। तो इसका क्या होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या सही होगा आप लोग बताइए। संसार का जो है संधि विच्छेद हो जाएगा सम जोड़ सार, ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। बोल रहे हैं पवन शब्द का संधि विच्छेद, पवन शब्द का संधि विच्छेद आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पौ जोड़ सॉरी पो जोड़ अन, पवन, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। बोल रहा है उद्योग शब्द का संधि विच्छेद।
उद्योग शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा बताइए। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी, उत जोड़ योग, ठीक है, उद्योग। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। बोल रहा है कुहासा शब्द पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है, क्या है बताना है। कुहासा क्या है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए, कुहासा जो है वो पुल्लिंग शब्द है। क्या है? कुहासा पुल्लिंग शब्द है। अच्छा, घी कौन सा शब्द है? क्वेश्चन नंबर टेन बोल रहा है कि घी जो है कौन सा शब्द है, स्त्रीलिंग पुल्लिंग क्या है बताना है। तो घी जो है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, घी जो है स्त्रीलिंग है और कुहासा क्या है, पुल्लिंग है, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखना है और, और रिपीट करना है क्वेश्चन को, जिससे क्वेश्चन यहीं पे आपका याद हो जाए, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। बोल रहा है लीड बेटर की नज़र में जे कृष्णमूर्ति क्या थे, ठीक है। लीड बेटर की नज़र में जे कृष्णमूर्ति क्या थे ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का क्या सही होगा आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही होने वाला है ऑप्शन नंबर सी, विश्व शिक्षक। क्या होगा? विश्व शिक्षक। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। बोल रहा है उदय प्रकाश का जन्म कहाँ हुआ था, सॉरी कब हुआ था। उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था ये आपको बताना है। तो इसका क्या होगा आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर का, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ बावन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। बोल रहा है तिरिछ किस प्रकार की रचना है, तिरिछ जो है वो किस प्रकार की रचना है ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर ए, आधुनिक त्रासदी। क्या होगा? आधुनिक त्रासदी, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। बोल रहा है मोहन राकेश के बचपन का क्या नाम था, मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का क्या सही होगा आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही होने वाला है option number A, Madan Mohan Guglani. क्या होगा? मदन मोहन गुगलानी, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। बोल रहे हैं कवि रघुवीर सहाय के पिता का क्या नाम था, कवि रघुवीर सहाय के पिता का नाम क्या था ये बताना है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए, हरदेव सहाय। क्या होगा? हरदेव सहाय, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आप लोग क्वेश्चन को जो है ना रिपीट करते रहिएगा जिससे क्वेश्चंस यहाँ पे याद हो जाए, ठीक है।
चलिए क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 16 बोल रहा है प्रकृति वर्णन डैश से संबंधित कविता है, ये बताना है। तो क्या होगा बताइए। क्वेश्चन नंबर 16 का क्या सही होगा? क्वेश्चन नंबर 16 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर सी उषा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। बोल रहा है कवियों का कवि किस कवि को कहा गया है? कवियों का कवि किस कवि को कहा गया है, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number A Shamsher Bahadur Singh. क्या होगा? शमशेर बहादुर सिंह को कवियों का कवि कहा गया है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। बोल रहा है भूषण की कविता में कौन रस पाया जाता है? भूषण की कविता में कौन सा रस पाया जाता है, ये आपको बताना है। तो क्या होगा बताइए। क्वेश्चन नंबर 18 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी वीर रस, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। बोल रहा है जहाँ भय है वहीं मेघा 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 नहीं हो सकती, किस पाठ, किस पठित पाठ की उक्ति है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका क्या होगा बताइए। क्वेश्चन नंबर 19 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर डी शिक्षा, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की ओर बढ़ते हैं। बोल रहा है जय श्री कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या है, आपको बताना है। तो क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 20 का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number B Jiddu Krishnamurti. क्या होगा? जिद्दू कृष्णमूर्ति, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। बोल रहा है गोद में सोने वाला कहलाता है, गोद में सोने वाला क्या कहलाता है बताइए। 21 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर सी अंक साई। क्या होगा? अंक साई, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। बोल रहा है गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी क्या कहलाता है? गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी क्या कहलाता है बताइए। 22 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर सी अंत अंतेवासी। क्या कहलाता है? अंतेवासी, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। बोल रहा है जिसका खंडन न किया जा सके वह क्या है? तो आपको इसका पता होना चाहिए, बट मैं आपको बताता हूँ।
इसका जो सही होने वाला है ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर डी अखंडनी। क्या होगा? अखंडनी, ठीक है। जिसका जन्म, जिसका जन्म पहले हुआ हो वो उसे क्या कहते हैं? माने कि जिसका जन्म पहले हुआ हो, कोई भाई है उसका जन्म उससे पहले हुआ है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ये बताना है। ट्वेंटी फोर का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर सी अग्रज। मानिए कि आपसे बड़ा कोई भाई है, आपसे पहले उसका जन्म हुआ, ठीक है, तो उसको आप क्या बोलिएगा? अग्रज, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की ओर। बोल रहा है जिसके बिना काम ना चल सके उसको क्या बोलते हैं? ट्वेंटी फाइव का क्या होगा बताइए। ट्वेंटी फाइव का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, अपरिहार्य, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की ओर। बोल रहा है जो खाने योग्य हो, जो खाने योग्य हो उसे क्या कहते हैं? ट्वेंटी सिक्स का होने वाला है ऑप्शन नंबर सी सही, खाद्य। जो खाने योग्य है उसे क्या बोलते हैं? खाद्य, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की ओर। बोल रहा है अनल शब्द का पर्यायवाची क्या होगा, ये बताना है। अनल शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? ट्वेंटी सेवन का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर ए आग। अनल का पर्यायवाची क्या होगा? आग, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की ओर। बोल रहा है आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? ट्वेंटी एट का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होने वाला है चिरंजीव, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की ओर। बोल रहा है झंझट शब्द का पर्यायवाची बताना है आपको क्या होगा। झंझट शब्द का जो पर्यायवाची होने वाला है आ, इसका ऑप्शन नंबर बी झंझट शब्द का पर्यायवाची परेशानी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का। चलिए अब बढ़ते हैं थर्टी की ओर। तो क्या बोल रहा है, ध्यान से देखिएगा। थर्टी जो बोल रहा है वो बोल रहा है डरावना शब्द का पर्यायवाची क्या होगा। डरावना शब्द का पर्यायवाची क्या होगा आपको बताना है। तो थर्टी का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, ठीक है, भयानक। क्या होगा? भयानक, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की ओर। बोल रहा है यात्रा शब्द जो है वो पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है, क्या है बताना है। तो थर्टी वन का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी स्त्रीलिंग। यात्रा जो है वो स्त्रीलिंग शब्द है, क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे थर्टी टू, ठीक है। चमक शब्द जो है वो क्या है? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग क्या है? चमक शब्द क्या है बताना है।
चमक शब्द जो है वो है यहाँ पे स्त्रीलिंग। क्या है? चमक शब्द स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। आपको रिपीट कर लेना, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा स्त्रीलिंग पुल्लिंग वाला, ठीक है। तो आपको जो है पूरा एकदम प्रैक्टिस करके जाना है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की ओर। बोल रहा है संधि में कितने भेद होते हैं, संधि में कितने भेद होते हैं ये आपको बताना है। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर सी। संधि के कितने भेद होते हैं? संधि के तीन भेद होते हैं, ठीक है। पुराण शब्द का विशेषण बताना है आपको, पुराण शब्द का विशेषण बताना है। तो थर्टी फोर का क्या सही होगा आप लोग बताइए। थर्टी फोर का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की ओर। तो क्या बोल रहा है, थर्टी फाइव बोल रहा है कि भीड़ शब्द का संज्ञा आपको बताना है। भीड़ शब्द जो है वो कौन सा संज्ञा है ये आपको बताना है, ठीक है। भीड़ शब्द कौन सा संज्ञा है ये आपको बताना है। तो भीड़ जो है ना वो समूहवाचक संज्ञा है। कैसे है ये भी मैं आपको बताता हूँ। भीड़ में क्या होता है, बहुत सारे लोग होते हैं, समूह होते हैं एक तरह से भीड़ में, ठीक है। तो इसलिए जो है भीड़ जो है वो क्या है, समूहवाचक संज्ञा है, ठीक है। तो आज के क्लास का जो है यहाँ पे क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि हम लोगों ने आ, हर एक क्वेश्चंस में थर्टी फाइव क्वेश्चंस को ही कवर करते हैं, बिकॉज ऑफ कि वीडियोस आपका लॉन्ग ना हो जाए, क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो होने के बाद आप उसको कंटिन्यूसली नहीं देख पाते हो, और इसीलिए हम लोग थर्टी फाइव क्वेश्चंस हर एक क्लास में करते हैं, जिससे छोटा छोटा वीडियो बने। और छोटा छोटा वीडियो का ही मैं सारे सब्जेक्ट्स का सीरीज लेके आऊँगा, ठीक है। सारे सब्जेक्ट्स का आपको जो है मिल जाएगा थर्टी फाइव थर्टी फाइव क्वेश्चन करके हर एक वीडियोज़, जिससे आपको देखने में आसानी होगा। और जितने भी प्लेलिस्ट में वीडियोज़ आ गया है उसको ज़रूर जाके देखिए, और जो आने वाला है उसको भी देखिएगा, क्योंकि हम लोगों ने जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ठीक है, इस तीन पेपर में जो है वन थाउजेंड Objective Questions को कवर करने वाले हैं। और हिंदी, इंग्लिश और मैथ, इसमें हम लोग जो है फिफ्टीन हंड्रेड क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं। तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, सारा क्वेश्चंस आपका जो है यहीं से आने वाला है, एक भी क्वेश्चंस बाहर नहीं जाएगा। और बहुत ज़्यादा एडवांटेज है आप लोगों के लिए, यदि आप अच्छे से ऑब्जेक्टिव को कवर करके जाते हो तो अच्छा खासा मार्क्स लेके आओगे। और यदि कोई भी कारणवश सब्जेक्टिव आपने कवर नहीं करा तो भी आप जो है ऑब्जेक्टिव से पास अच्छे मार्क्स से कर जाओगे, ठीक है। तो जो है आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है और सारे क्लास को आपको अच्छे से देखना है, प्रैक्टिस करना है, एंड आपको अच्छे से हर एक वीडियोस को देखना है जिससे आपको यहीं पे याद हो जाए, राइट। तो आज क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। बाकी वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे सीरीज आने वाले हैं सारे सब्जेक्ट्स का, तो आप जो है ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है, राइट। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो thank you for watching this video.